Hi everyone, welcome to today's video. आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कशन करेंगे, हम जानेंगे विगत कुछ दिनों से जो RUSSIA और यूक्रेन के बीच युद्ध हो रहा है और जब से ये युद्ध शुरू हुआ है अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के देश जो है RUSSIA पर बहुत सारे सैंक्शन लगाते जा रहे हैं, बहुत सारा प्रतिबंध लगाते जा रहे हैं। तो इस कड़ी में कुछ दो चार दिन पहले ही वीसा और MASTERCARD ने भी ऐलान किया कि वीसा और MASTERCARD जो है आपका RUSSIA में ऑपरेशन नहीं करेंगे, रशियन ऑपरेशन बंद कर देंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कहीं भी युद्ध होता है विश्व में, उसमें अमेरिका या यूरोपियन देश अगर उसमें इन्वॉल्व नहीं है तो RUSSIA जो है उस पर सैंक्शन थोपते हैं, बहुत सारे प्रतिबंध लगा देते हैं उस देश को। अगर वो देश अमेरिका के जो मित्र देश है, यूरोपियन कंट्री ये या और उन अन्य मित्र देश जो भी है उनका, अगर उनका मित्र देश नहीं है इन्वॉल्व तो वो सैंक्शन लगाते जाते हैं। तो ये जो सैंक्शन लगाने का ये है वो अमेरिका और यूरोपियन यूनियन ही क्यों आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं कि इस पर ये प्रतिबंध, उस देश पर ये प्रतिबंध लगाते हैं, दूसरा देश के पास ये कैपेसिटी क्यों नहीं है। तो इसी के मद्देनज़र चूँकि ये एक फाइनेंशियल लिटरेसी का चैनल है, तो हम जो वीसा और MASTERCARD ने प्रति वहाँ पर ऑपरेशन अपना बंद कर दिया, ऑपरेशन को सस्पेंड कर दिया, उसी से रिलेटेड हम बात करेंगे और इससे जा, जानने का कोशिश करेंगे कि इस युद्ध से हमको मेरे लिए जो है, हमारे लिए लर्निंग पॉइंट क्या है, हमें क्या सीख मिलता है। तो ये जो Visa, MasterCard, RuPay, American Express, Discover, ये पांच इस तरह का हम जो हम जब भी क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड मेरे हाथ में होता है, चाहे वो कोई बैंक का भी हो, तो आपको देखेंगे कि वीसा, MASTERCARD, rupay इस तरह से लिखा हुआ है। मतलब आपका कार्ड जो है या तो वीसा का होगा, MASTERCARD का होगा, rupay का होगा। इसके अलावा और दो कंपनी अमेरिकन एक्सप्रेस और डिस्कवर भी ये सेवा देता है। तो ये जो वीसा, MASTERCARD, rupay है, इसको हम लोग payment network बोलते हैं। ये payment network प्रोवाइड करता है। तो ये payment network है क्या चीज़? जब भी मेरे पास कार्ड, क्रेडिट कार्ड हो या डेबिट कार्ड हो, कभी हम कुछ बाजार से परचेज करते हैं तो वहाँ एक जो है पॉस्ट मशीन, पॉस्ट टर्मिनल होता है, उसके थ्रू हम पेमेंट करते हैं। तो मेरा जो कार्ड है वो कोई हो सकता है कि कोई बैंक का है और वो पॉस्ट मशीन हो सकता है कि वो कोई दूसरा बैंक का हो।
तो ये जो अलग-अलग बैंक होता है, बैंक का कार्ड पॉस होता है, तो इसमें जो ट्रांजैक्शन जो हो रहा है, इस ट्रांजैक्शन को जो है फैसिलिटेट करता है, पूरा करने का, ये ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने का दायित्व जो है ये payment network जैसे वीसा, MASTERCARD, RuPay, ये लोग करते हैं। तो ये जो है क्या है, payment network है, बस इतना ही है। और जो हम अलग-अलग बैंक के कार्ड, पॉस मशीन के द्वारा जो ट्रांजैक्शन करते हैं, उस जो बैंक डिफरेंट डिफरेंट बैंक का होता है, उसके बीच में जो ये ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने का प्रक्रिया है, ये कंप्लीट ये जो है payment network कराते हैं। तो हम जानते हैं कि अभी तक जो है विश्व में कितना payment network है। Payment network जो है आपका वीसा है, जैसा हम डिस्कस किए, MASTERCARD है, डिस्कवर है और अमेरिकन एक्सप्रेस और रुपे, ये पांच payment network विश्व में चल रहा है। उसमें से चार Visa, MasterCard, Discover, American Express, ये सभी यूएसए बेस्ड है, ये यूएसए बेस्ड है, यूएसए का कंपनी है। और रुपे जो कि 2014 में इंडिया में ने शुरू किया, ये इंडियन है। तो विश्व में पांच payment network में से चार जो है यूएसए के पास है, एक इंडिया के पास है। तो अमेरिका क्यों सैंक्शन लगाते हैं आप समझ लीजिए। आप अपना कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं करेंगे, आप कोई टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं करेंगे, तो दूसरे पर जब आश्रित आप रहेंगे तो उनको ये जो है आगे वाला जो देश होगा वो आप पर बहुत सारा सैंक्शन लगाएंगे, क्योंकि उन पर उन, उनके पास कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, आप उसके बिना नहीं चल सकते हैं। तो उनका दबाव में हमेशा आपको रहना पड़ेगा, चाहे टेक्नोलॉजी हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो और कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, तो दूसरे पर आप ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं रह सकते हैं। आपको खुद अपना इंफ्रास्ट्रक्चर, अपने आप पर विश्वास करके आपको हर चीज़ डेवलप करने की कोशिश करना होगा, आत्मनिर्भर बनने की कोशिश करना होगा। तो इस वीडियो का जो मेन मैसेज है वो यह है कि आप आत्मनिर्भर बनिए, आप अपने संसाधन पर भरोसा कीजिए, अपना हर चीज़ डेवलप करने की कोशिश कीजिए, अपना विका, चीज़ विकास करें, चाहे वो टेक्नोलॉजी हो, सर्विसेज हो, साइंस हो, जो भी हो, तो आपको अपना पर भरोसा करके अपना चीज़ डेवलप करना पड़ेगा, आत्मनिर्भर बनना होगा। अब हम थोड़ा सा बात करेंगे कि ये जो कार्ड का पे, पेमेंट होता है वो काम कैसे करता है। जैसे कोई कस्टमर कोई चीज़ परचेज करते हैं तो वो क्या करते हैं, पेमेंट करने के लिए मर्चेंट के पास जो टर्मिनल पॉस मशीन है उसमें जाके कार्ड को स्वैप करते हैं। जैसे ही कार्ड स्वैप होता है तो एक्वायरिंग बैंक के पास मैसेज चला जाता है। एक्वायरिंग बैंक होता है जो पॉस मशीन सप्लाई इंस्टॉल किए हैं, पॉस मशीन जिनका है, जिस बैंक का है, उन के पास जाता है कि इस पॉस मशीन में ये कार्ड स्वैप हुआ। तो जो कार्ड में जो लोगो होगा, वीसा, मास्टर या रुपे, तो रुपे उस कार्ड जो payment network है उसके पास जाएगा कि ये कार्ड है और ये ट्रांजैक्शन है। तो वो payment network क्या करेगा, इशूइंग बैंक मतलब कार्ड जो इशू किया है उनके पास भेजेगा कि ये कार्ड से ये ट्रांजैक्शन हो रहा है, तो आप इसका ऑथेंटिसिटी, इसका बैलेंस कंफर्म कर दीजिए। सभी कुछ अगर सही रहेगा तो इशूइंग बैंक फिर कार्ड नेटवर्क को मैसेज भेजेगा कि हाँ ये कार्ड सही है या गलत है। सही है तो फिर कार्ड नेटवर्क एक्वायरिंग बैंक को करेगा कि हाँ इनका खाता में इतना बैलेंस था, ये कार्ड का ऑथेंटिसिटी सही है, पेमेंट कर दिया जाए। और वो एक्वायरिंग बैंक मर्चेंट टर्मिनल को मैसेज भेजेगा, पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा और एक रिसीट निकल के कस्टमर को हम लोग दे देते हैं। यह प्रक्रिया है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम देखें कि जो रुपे रुपे हमारे, मेरा, हमारे देश का payment network है। तो आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा रुपे कार्ड का यूज़ करें, स्वदेशी टेक्नोलॉजी का यूज़ करें, स्वदेशी सामान का यूज़ करें, अपने देश में जो कंपनीज है उनको सपोर्ट करें, हमारे देश का जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनको सपोर्ट करें, और मतलब देश का कोई भी प्रोडक्ट हो, सर्विस हो, उसको ज़्यादा से ज़्यादा अवेल करें, उस पर ज़्यादा विश्वास करें, भरोसा करें, ताकि अपना ऑर्गेनाइजेशन, अपना सिस्टम, अपना टेक्नोलॉजी का विकास हो। इस वीडियो के माध्यम से मेरा यही है कि आत्मनिर्भर बनिए और संपन्न संपन्न बनिए। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे ज़रूर इसको लाइक करें, शेयर करें और सबसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this video. All the best. जय हिंद।